Good morning student. Today me Pooja Joshi, your maths teacher, with you again with your new worksheet. Okay. First children, this is COVID-19 appropriate behavior. Wear mask, follow physical distancing, maintain hand and hygiene. Okay. Children, wear mask properly. आपको जो मास्क है प्रॉपरली अपने फेस पर लगाना है, उसको यूज़ करना है। Stay at a six feet from other. आपको जो दूरी बनाए रखनी है वो कितने सिक्स फीट की है। Okay. Wash your hand frequently, always with soap water. ठीक है ना। आपको जो अपने हैंड है वो वॉश करने हैं फ्रिक्वेंटली सोप और वाटर से एटलीस्ट ट्वेंटी सेकेंड तक। Okay. Remember to not touch your face. और आपको ये भी याद रखना है कि बार बार फेस को टच नहीं करना है। Okay. And do not share food and drink with other. आपको जो अपना फूड है और ड्रिंक है वो आपको आपको किसी के साथ शेयर नहीं करना है। ठीक है ना। I hope you follow this COVID nineteen appropriate behaviour in your life. So आप काफ़ी हद तक कोविड नाइन्टीन से सेफ रह सकते हैं। Okay. I hope you understood children. Next है children, same the horizon school class second है आपका, टॉपिक है आपका new chapter, chapter ten money. Okay. आपका सब्जेक्ट है maths. Okay children, do all the work in maths notebook. आपको जो भी काम करना है अपनी मैथ्स की नोटबुक में करना है, कोई भी रफ नोटबुक पेजेस में नहीं काम करेगा। And this worksheet will not be submitted on Arsal. ये वाली जो वर्कशीट है ये अरसल पर सबमिट नहीं होगी। Okay. And video lecture of the topic can be seen at the tutorial portal. आपको जो आपके टॉपिक से रिलेटेड वीडियो लेक्चर आपके टीचर ने बनाया है उसको आपने ट्यूटोरियल पोर्टल पर जाकर देखना है। वन मोर थिंग चिल्ड्रन, आपको मैं बता दूं, you don't write it up. आपने जो ये मैंने लिखा है वर्कशीट के ऊपर आपने नहीं लिखना है। So you don't write it up, आपने इसको ऊपर नहीं लिखना है। Okay, you only you want to date directly, you fill date here and day here like this. Okay, you don't write it up, इसको नहीं लिखना है आपने। Okay, directly you fill date, day and like this, जैसे आप चैप्टर आपको लिखते हैं। ठीक है ना। Now we start our new chapter. ठीक है, चैप्टर टेन मनी। ठीक है ना children, You also copy down, आपने बिल्कुल ऐसी कॉपी डाउन करना है अपनी नोटबुक में, ठीक है ना, ऐसे ही लिखना है, ठीक है ना। इंट्रोडक्शन है children. When we want buy to buy anything then we need money, ठीक है, ठीक है ना। Each country has their own currency which is called money. मतलब चिल्ड्रन ये क्या है, we when we want buy, आप देखते होंगे आप जब मार्केट में जाते हैं कुछ चीज़ परचेज करते हैं तो आपको क्या होती है, मनी की ज़रूरत होती है ना, पैसों की ज़रूरत। Without money you purchase things नहीं, नो, बिना मनी के आपको कोई भी कुछ नहीं दे सकता है। So children we when we want to buy anything then we need money. हमें किसकी ज़रूरत होती है, मनी की ज़रूरत होती है, पैसों की ज़रूरत होती है। और ईच कंट्री, हर देश की अपनी क्या होती है, ओन करेंसी, अपनी करेंसी होती है, ठीक है ना। Which is called the called money, वो क्या कहलाती है, मनी कहलाती है, ठीक है ना, जिसकी वजह से हम कुछ भी चीज़ हम आसानी से खरीद सकते हैं, ठीक है ना। Children our currency is rupees, हमारी करेंसी क्या है, रुपीज़ है, ठीक है ना। Money is in the form of coin and note. Money क्या है, क्या है, किस फॉर्म में है, क्वाइन है। क्वाइन किसे बोलते हैं, इसे बोलते हैं सिक्के को। नोट किसे बोलते हैं, this is a rectangular shape में होता है जो, ठीक है ना, इसको क्या बोलते हैं, नोट। ओके, नेक्स्ट है coin are made of metal. जो क्वाइन है वो किससे बना है, किससे बना है, मेटल से, ठीक है। The coin are made of metal and round shape. Children देखो है ना, राउंड शेप में है ना, सी here round shape में है। While note are made up of paper. And ये देखिए चिल्ड्रन, जो ये नोट है ये किससे बना है, पेपर से बना है, ठीक है ना। एंड किस शेप में है, रेक्टेंगुलर, ठीक है ना, रेक्टेंगुलर शेप में है, ठीक है ना। Money is counted in rupees, ठीक है ना। Money is counted in rupees. Money को किसमें काउंट करते हैं, रुपीज़ में। एंड the पैसे it is P. हम मनी को कैसे लिखते हैं, कैसे करते हैं, आर। जो पैसे होता है कॉइन में है, इनको हम कैसे लिखते हैं, पी, ठीक है ना। The sign of rupees is, जो हमारा साइन है रुपीज़ का वो कैसा होता है, आर। ये देखा आपने, र, हिंदी के र में टू स्टिक से ऐसे ऊपर क्या क्या होता है, लाइनिंग दिया होता है। एंड ठीक है ना, एंड जो पैसे है it is P. Okay, so children here is different type of coins and different type of notes, है ना। आपको पहचानने हैं ये कि ये ठीक है ना? आपको पहचानने हैं how many rupees note is this ठीक है ना? आपको ये पहचानने हैं कि ये कौन कौन के रुपीज़ के नोट हैं एंड कॉइन्स ऑल्सो ठीक है ना? So children I show you some no rupees also ये देखिए ट्वेंटी रुपीज़ है and this one two hundred rupees note ठीक है ना? And this one ten rupees note ठीक है ना? आपको, ठीक है ना? आपको पता चला ना ये क्या है? आप, हमारा क्या है ये? रुपीज़ का क्या है? साइन है। ये देखिए, ये क्या है? रुपीज़ का साइन है हमारा। आर र, हिंदी का र बना है। इसमें कितनी लाइनिंग है? वन और टू से इसको लाइन किया है, ठीक है ना? तो ये क्या है हमारा? The sign of rupees is ये है, ठीक है ना? ओके, एंड आपको पता है टेन लिखा है तो it means ये कितने का है? टेन रुपीज़ का नोट है। आपको रिकग्नाइज करना तो आ रहा है ना? अगर आपको नहीं पता तो आपने सीधे नंबर देखना है कि वन ज़ीरो it means ये टेन है। एंड आपने, आपको नहीं पता है कलर से, सो you check digit, ये नंबर आपने चेक करना है two double zero, it means ये कितने का है? टू हंड्रेड रुपीज़ का नोट है। ओके, एंड this one, ये देखिए यहाँ पे two zero means, two zero means twenty, तो ये क्या है? ट्वेंटी रुपीज़ का नोट है। ओके ना? तो how many rupees note is this? Twenty rupees note is this. Okay, I hope you understood children. And one more thing children, this is a coin. First है children, this is one rupees coin. ये देखिए ये कितने का है? वन रुपीज़ का कॉइन है। ओके, तो आपने कुछ नहीं करना, आपने you check number, आपने नंबर चेक करें कि वन लिखा है तो वन रुपीज़ का कॉइन है, ठीक है ना। Then this is, this is two rupees coin, check, this is two rupees coin. Okay, and this one five rupees coin. देखिए चिल्ड्रन फाइव लिखा है ना, है ना। अब आपको समझ आ गया होगा, you purchase something, अगर आप शॉपकीपर के पास जाते हैं, ठीक है ना, ये देखिए टेन रुपीज़ का क्या है, कॉइन है। Okay, I hope you understood children. अब आपको अगर and when I give you some sums to you, आप इजी उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर मैं आपको कहती हूँ कि children count coin and and Write the total money. अगर मैं आपको क्वेश्चन देती हूँ कि count coin and write the total money, लिखने के लिए भी कहती हूँ और क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कि suppose here is I have ten rupees coin and five rupees coin, so how many, कितना हुआ ये, ten plus five is fifteen, so I have total fifteen rupees coin, ठीक है ना। ओके, अब आपने इसी तरह से सॉल्व भी करना है क्वेश्चन को, ठीक है। नेक्स्ट है चिल्ड्रन, आपको पिक्चर्स के थ्रू भी आपको इसको, ठीक है, I explain to you with the picture also, ठीक है। Here is one rupees coin and here is two rupees coin and here is five and ten rupees coin, ठीक है ना। So you write here how many rupees coin is this, one rupees. So you will write here one rupees coin, ठीक है ना, वन रुपीज, ठीक है ना। Here is two rupees, here is five rupees coin and here is ten rupees coin. आपने कुछ नहीं करना है, आपने जो कॉइन में जो नंबर दिया होता है उसको रीड करना होता है, उसी से आप क्या रिकॉग्नाइज करेंगे कि विच कॉइन इज दिस, ठीक है ना। ओके, नेक्स्ट है how many rupees note is this, we already written here, ठीक है ना। हमने अभी ये लिखा है कि कितने रुपीस का ये नोट है। चिल्ड्रन, आपको अभी मैंने एक्सप्लेन किया है कि आपने कलर में नहीं जाना है, आप सबसे पहले नंबर चेक करेंगे, five rupees, ten rupees, twenty rupees and here is fifty rupees and hundred rupees, five hundred and thousand rupees. Okay, and next question is do page number one thirty two and thirty three in maths book. आपने क्या करना है, मैथ्स की बुक में क्या करना है, page number one hundred thirty two and one hundred thirty three. It's very easy, आपने कुछ नहीं करना है, रिकॉग्नाइज करना है नंबर को और लिखना है कितने रुपीस का, how many rupees note is this. Okay, and इधर आपने काउंट ऑलरेडी डन, आपने इस वाले में क्या कहा, count and write the money in each of the following. आपने देखना है how many rupee coins is this, ठीक है ना, how many Rupees या कॉइन्स is this, ठीक है ना। इनको काउंट करना है और राइट नंबर ये Total Money को आपने यहाँ पे लिखना है। If you have any confusion so you ask me on our class WhatsApp group. I hope you understood children. Thank you. Have a nice day.